हंस और मूर्ख कच्छुआ की कहानी एक जंगल के बीचों बीच एक तलाब था, जहां जानवर आकर अपनी प्यास बुझाया करते थे. उसी तलाब में एक कच्छुआ भी रहता था. वह फालतू की बातें बहुत करता था, इसलिए सभी जानवरों ने उसका नाम बातूनी खा हुआ था. लेकिन दो हंस उसके बहुत अच्छे दोस्त थे, जो हमेशा उसका भला चाहते थे. एक बार गर्मी के मौसम में तालाब का पानी धीरे-धीरे सूखने लगा. जानवर पानी पीने के लिए तरसने लगे. यह देखकर हंसों ने कच्छुए से कहा कि इस ताला भी नहीं है, लेकिन हंस अपने दोस्त का भला चाहते थे. उन्होंने अपने दोस्त की मदद करके लिए खूब सोचा और एक तरकीब निकाली. दोनों हंसों ने कहा कि हम एक लकड़ी लेकर आते हैं. तुम अपने मूं से उसे बीच में से पकड़ लेना और लकड़ी का एक एक सिरा हम दोनों पकड़ कर तुम्हें यहां से दूर एक बड़े तालाब में ले जाएंगे. उस तालाब में बहुत सारा पानी है और वो कभी नहीं सूकता. कचुआ उनकी बात मान गया और हंसों के साथ जाने के लिए तैयार हो गया. उड़ने से पहले हंसों ने उसे च पकड़ कर उड़ चले. वो उड़ते हुए एक गाव के उपर से निकले. गाव वालों ने ऐसा पहली बार देखा था. सभी तालियां बजाने लगे. यह देखकर कचुए से रहा नहीं गया और बायला की नीचे क्या हो रहा है. जैसे ही उसने बायलने के लिए मुह खोला, उसके मुह से लकडी छूट गई और वो नीचे गिर गया. उचाई से नीचे गिरने की वजह से कचुआ मर गया और हंस अफसोस करते हुए वहां से चले गए. कहानी से सीख, हमें बिना वजह और बिना मतलब के कुछ भी नहीं बोलना चाहिए. ऐसा करने से हमारा ही नुकसा होता है.